सर आप दूसरे को इल्जाम देते हैं, एक बार जरा अपने पार्टी के गिरेबान में भी झांकना चाहिए आपको। बस दो बातें हैं, उस पर जनता क्या सोच रही है, लोग आपस में क्या बात कर रहे हैं, वही कविता है। हिमाचल से खबर ये आई कि congress के छह एमएलए अयोग्य हो गए। अब लोग क्या बात कर रहे हैं, ये देखो क्या खबर चल रही है प्रेस में, ये देखो क्या खबर चल रही है प्रेस में, क्या छह ही लोग अयोग्य हैं congress में?
अरे वाह, क्या पंक्ति है, क्या व्यंग्य है भाई, वाह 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 वाह।
बहुत अच्छे।
क्या क्या छह ही लोग अयोग्य हैं congress में? पार्टी लाइन से हटके विधायक मर्जी भी अपनी चला रहे हैं, कनेक्शन तो है congress से, पर कांटी मार के बत्ती भाजपा की जला रहे हैं, बत, बत्ती भाजपा की जला रहे हैं। अच्छा लोगों, आपने विचार विमर्श करके आपने टिकट दी होगी, तमाम चीजें, अब लोग क्या सोच रहे हैं, बत्ती जला रहे हैं, चाहे अपनी मर्जी से कैंडिडेट सेलेक्ट करना या छांट देना। भाई साहब विशेष आपके लिए पंक्ति, चाहे अपनी मर्जी से कैंडिडेट सेलेक्ट करना या छांट देना, पर प्लीज कमलनाथ जी के भरोसे टिकट मत बांट देना।
बहुत अच्छे।
कमलनाथ जी के भरोसे टिकट मत बांट देना। पार्टी के शुभचिंतकों ने पुरानी परंपरा को निभाया है। पिछली बार ये जिम्मा मणिशंकर जी का था, इस बार ये बीड़ा लालू जी ने उठाया है। इस बार ये बीड़ा लालू जी ने उठाया है। अनएक्सपेक्टेड चीजों को डाइजेस्ट करना उन्हें बेहद अजीज है। जिसने भैंसों का चारा हजम कर लिया उसके लिए congress क्या चीज है,
वाह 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 वाह, क्या क्या पंक्ति लगाई है।
उसके लिए congress क्या चीज है। अच्छा होता है क्या है, एक रचना और देता हूं। हम लोग क्या कवि सम्मेलनों में जाते हैं सर, तो हमसे ये कहते हैं लोग, और भाई साहब आपको टीवी में देखते हैं, आज आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा। रा, नहीं नहीं राहुल जी, आप पंच खराब हो जाएगी। राहुल जी यात्रा में हैं, लोग उनसे मिलने के लिए जा रहे हैं, बस वही कविता है, सुनना आप। राहुल जी से मिलकर लोग भावुकता में खो गए, बोले अब तक आपके मीम ही देखते थे, आज साक्षात दर्शन हो गए।
अरे।
अद्भुत अद्भुत अद्भुत। वाह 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 वाह।
बहुत अच्छे विनीत, बहुत बढ़िया।
बोले अभी तक आपके मीम ही देखते थे, आज साक्षात दर्शन हो गए। युवा सात घंटे रील देखते हैं, इस समय उन्हें ऐसा बयान नहीं टेकना चाहिए था। चुनाव के बाद उन्हें समझ में आएगा, उन्हें भी घर बैठकर रील ही देखना चाहिए था।
वाह विनीत।
रील ही देखना चाहिए था, क्योंकि विरोध के चक्कर में जिस तरह की बातें बोल जाते हैं, समझ तो आप लोग भी गए होंगे कि भाजपा को सबसे ज्यादा फायदा राहुल जी पहुंचाते हैं।
बिल्कुल।
राहुल जी पहुंचाते हैं। जिस गति से, एक बड़ी पंक्ति दे रहा हूं, जिस गति से नेता जा रहे हैं, पूरी पार्टी दूसरों के संग हो जाएगी। एक बार महात्मा गांधी ने कहा था congress भंग हो जानी चाहिए, लगता है जल्दी ही भंग हो जाएगी।
महात्मा गांधी।
लगता है जल्दी भंग, अंतिम पंक्ति दे रहा हूं, लगता है जल्दी भंग हो जाएगी। कुछ बड़ा हासिल करने के लिए जनता की उम्मीदों, समर्थन, आशीर्वाद का वजन ढोना पड़ता है। सिर्फ राजयोग होने से कुछ नहीं होता, राज करने के योग्य होना होता है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार।
अरे क्या कमाल कर दिया यार गौरव भाई, अरे वाह वाह।
बीजेपी के सिटिंग एमपी क्यों बोल रहे हैं अब हम नहीं लड़ना चाहते, किसी और को दे दो?
देखिए, इसका निर्णय तो हमारा शीर्ष नेतृत्व तो करता है और
नहीं, वो तो उनके पहले ट्वीट आए ना कि हम नहीं लड़ना चाह रहे, तब उन्होंने निर्णय लिया।
सबके अपने दायित्व है, कोई किसी दायित्व से बंधा हुआ है। अगर उनको इस क्षेत्र में सक्रिय राजनीति में नहीं रहना है तो दूसरे क्षेत्र में वो काम करेंगे। वो अपनी व्यक्तिगत इच्छा होती है और व्यक्तिगत इच्छा के हिसाब से व्यक्ति काम करता है, संगठन को सूचित कर देता है।
अगर नहीं, अगर अगर इच्छा होती राजनीति की तो टिकट मिलता उनको।
देखिए, उनका अपना बहुत सारे कार्य हैं, जैसा उन्होंने कहा, जैसे गौतम गंभीर जी ने कहा कि मैं क्रिकेट पे फोकस करना चाहता हूँ। इसी तरह पवन सिंह जी ने भी कहा कि मैं वहाँ से, मैं अभी अपने को सहज महसूस नहीं कर रहा हूँ, चूँकि उनका कोई का, कारण होगा, जो भी व्यक्तिगत कारण होगा। लेकिन इतना है कि जिस तरह से अभय दुबे जी ने कहा कि आज़ादी के अमृतकाल चल रहा है और अमृतकाल में क्या हुआ है, एक कविता सुनाई उन्होंने, मैं उसी पर दो पंक्तियां बताता हूँ। छूट छूट कर लूट लूट कर जेबें भर ली कूट कूट कर, साठ साल की सत्ता में बस देश का बंटा धार किया, व्यापार किया व्यापार किया, बस धोखे का व्यापार किया। इन लोगों ने केवल व्यापार किया। और किशोर जी, आज़ादी के अमृत काल में क्या क्या हुआ, ये विकसित भारत की संकल्पना हम लोग लेकर के चल रहे हैं। जैसा कहा कि आपके पास मुद्दे नहीं, मुद्दे हैं हमारे पास में। हम तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाना हमारा मुद्दा है, देश को विकसित राष्ट्र बनाना हमारा मुद्दा है।
विकसित भारत बना करके सभी की आय दुगनी करने का, किसानों की आय दुगनी करने का हमारा मुद्दा है। और प्रधानमंत्री सम्मान निधि देकर के तीन लाख करोड़ रुपए हमने सीधा सीधा ग्यारह करोड़ किसानों के खाते में डालने का काम, इसी तरह से नौ करोड़ महिलाओं को एलपीजी सिलेंडर देने का काम किया, तीन सौ सत्तर हटाने का काम किया, राम भव्य राम मंदिर बनाने का काम किया, अगर ट्रिपल तलाक लेकर के आए, महिलाओं के लिए जो तैंतीस परसेंट आरक्षण देने का काम किया, ऐसे अनगिनत हमारी फहरिस्त है। अगर आप देखें दस साल के कार्यकाल में दो हज़ार चौदह से पहले पहले सबसे पहले हमने बड़े बड़े गड्ढे थे उनको भरने का काम किया और दो दो हज़ार उन्नीस वाला जो काल कालखंड था हमारा, दूसरा जो टर्म था, उसमें हमने जो विकसित भारत की जो भव्य नींव रखने का काम किया और इस बार के कार्यकाल में हम लोग विकसित भारत बनाने का महल खड़ा करने वाले हैं।
शाबाश। शाबाश।
रामराज्य की अवधारणा में कहा गया है, जासु राजप्रिय प्रजा दुखारी, सोई नृप अवसी नरक अधिकारी। जिस राजा के राज में प्रजा को दुख भोगना पड़े वो नर्क की अधिकारी होती। अभी राहुल जी पर बात की गई, राहुल जी पर बहुत प्रतिकूल टिप्पणियां की जाती है, तो वो कहते हैं मेरी लघुता को न छुओ, तुम महान हो बने रहो, अपने हृदय की वेदना में व्यर्थ त्यागूंगा नहीं, कर्तव्य पथ से मैं कभी भागूंगा नहीं। वो अपने कर्तव्य पथ पर लगे हैं। आज परिस्थितियां क्या है, बहुत बड़ी बातें भारतीय जनता पार्टी करती है। हर्ष गोयनका एक देश के बड़े उद्योगपति हैं, ये बच्चे सारे बैठे हैं, गूगल करिएगा, उनके ट्वीट को देखिएगा। उन्होंने कहा कि जनता देश के मेहनत के करों का पैसा प्रधानमंत्री जी को टैग करके कहा है कि लूटा जा रहा है, प्रधानमंत्री जी से रोकिए, नब्बे नब्बे परसेंट हेयर कट दे रहे हैं। ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां आप सुनते हैं कि डिफॉल्टर हो गई, दस दस हजार करोड़ की कंपनी तीन तीन सौ करोड़ रुपए में सेटल हो रही है और सत्ता के सरपरस्ती में उनके व्यापारी दोस्त उसको खरीद रहे हैं। मतलब पांच लाख अड़तीस हजार करोड़ रुपए का स्कैम है वो। पांच लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए के बैंक फ्रॉस्टर्स हिंदुस्तान से सत्ता की सरपरस्ती में भाग गए। हमारे मेहुल भाई, हमारे नीरव भाई, हमारे विजय माल्या। विजय माल्या का तो भारत के इतिहास में पहला प्रकरण है कि जो ईडी सीबीआई सबके घर घुसी रहती है, उसका लुकआउट का नोटिस रिवोक किया और कहा गलती से हमने दे दिया था, वो छत्तीस सूटकेस हिंदुस्तान से लेकर के भाग गया। चौदह लाख करोड़ रुपए राइट ऑफ किए गए बड़े बड़े व्यापारियों के। किसानों को प्रधानमंत्री जी ने बरेली की रैली में कहा था दो हज़ार सोलह में, किसान भाइयों आपकी आमदनी दो गुनी कर दूंगा। अरे दर्द सौ गुना दे दिया आमदनी दो गुनी करने की अपेक्षा। पच्चीस हजार रुपए हेक्टेयर खेती की इनपुट कॉस्ट बढ़ा दी, दो लाख छियासी हजार करोड़ रुपए किसान से जो इनपुट कॉस्ट बढ़ाई उससे छीन लेते हैं और छह हजार रुपए का देने का स्वांग रचते हैं। खुद Parliamentary standing committee on agriculture ने कहा है, इनके सीएसीपी ने कहा है कि ये जो दो गुनी आय करने का स्वप्न दिखाया जा रहा है ये बहुत दूर की कोड़ी है।
इन्होंने कहा बयालीस करोड़ हमने मुद्रा के लोन दिए, बत्तीस करोड़ लोन एवरेज अट्ठाईस हजार रुपए के हैं, पकोड़े का ठेला भी नहीं लगता प्रधानमंत्री जी उसमें। चार करोड़ आवास, प्रधानमंत्री जी चार करोड़ कहते हैं, उनकी वित्त मंत्री सदन में तीन करोड़ कहती कि आवास हमने बना दिए। कितने पैसे दे रहे हैं आवास के? इनका धन्ना सेठ आठ हजार करोड़ रुपए का आवास बनाता है, एक लाख बीस हजार रुपए, वो भी साठ प्रतिशत मोदी जी के और चालीस प्रतिशत राज्य सरकार है। एक लाख रुपए में कौन सा आवास बनता है प्रधानमंत्री जी बता दीजिए। सीमेंट के, रेत के, ईंट के दाम देख लीजिए, फिर तय कीजिएगा कि कौन सा आवास आप दे देते हैं। हिंद जी ट्वेंटी देशों में पर कैपिटा इनकम हमारी सबसे कम है। आप सार्क कंट्रीज में देख लीजिए सबसे कम है। कहते हैं हमने तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था कम कर दी, बारह करोड़ लोगों के रोजगार छीन दिए, चौरासी करोड़ की आमदनी कम कर दी। एनएसएसओ बता रहा है कि किसान सत्ताईस रुपए कमा रहा है और आपका धन्ना सेठ दोस्त सोलह सौ करोड़ रुपए रोज कमा रहा है। तो ये जो विषमता की खाई आपने पैदा कर दी है, इसका खामियाजा आपको दो हज़ार चौबीस के चुनाव में भरना पड़ेगा। आप पर राम।
अभय जी, आपके ज्ञान के सामने हम लोग आज नतमस्तक हैं। पहली बार congress को रामचरितमानस की इतनी विमर्श और इतनी मीमांसा करते देखा है। नई महाभारत का हम सब फिर से किस्सा देख रहे, राजनीति के चक्रव्यूह में लड़ता बच्चा देख रहे।
वाह।
राजनीति के चक्रव्यूह में लड़ता बच्चा देख रहे। और एक शेर और सुनना वीर जी, सुनिएगा कि देश चंद्रमा के सीने पर फहरा चुका तिरंगा पर, देश चंद्रमा के सीने पर फहरा चुका तिरंगा पर, आप हाथ वाले झंडे पर चांद सितारा देख रहे हैं।
भाई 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 भाई, वाह वाह वाह, कहाँ पहुंचा दिया?
आप हाथ वाले बने। कश्मीर के पत्थरबाजों तक में एक तब्दीली है, देखा था आपने वीडियो? कश्मीर के पत्थरबाजों तक में एक तब्दीली है, वे विकास के राजमार्ग से भाईचारा देख रहे, वे विकास के राजमार्ग से भाईचारा देख रहे। और शेरे आखिर इस गजल का अभय जी, राम करोड़ों भारतीय जनमन के जीवन दाता हैं, आप राम के नाम तलक में खाना पीना देख रहे हैं।
बढ़िया।
आप राम के नाम तलक में खाना पीना देख। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच, आभार,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
सैल्यूट टू यू. क्या सुन रहे हो आप लोग, वाह।